नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, आइए आज हम सभी जानते हैं थायराइड के बारे में कि अगर आपको थायराइड की समस्या हो गई है या आपके किसी जानने वाले को, तो आप कैसे इससे निजात पा सकते हैं। थायराइड होने पर दिखते हैं दस शुरुआती लक्षण, इन्हें पहचानना बेहद ज़रूरी होता है। और इसके अलावा कौन से दो उपाय हैं जो कि घरेलू हैं, होममेड रेमेडीज़ हैं, जिनके सहारे आप थायराइड को ख़त्म कर सकते हैं। इसी पर आधारित है हमारा ये आज का वॉइस ओवर। थायराइड हमारे देश की एक बड़ी समस्या बन गया है। हमारे बदलते खान पान के कारण यह तेज़ी से बढ़ रहा है। अनियमित खान पान से हमारे शरीर के बदलते हार्मोन्स के कारण यह एक बड़ी समस्या बन चुका है। यह पुरुषों के मुकाबले स्त्रियों में ज़्यादा देखा जाता है। यह दो प्रकार का होता है, हाइपोथायराइड और हाइपरथायराइड। थायराइड एक ऐसी बीमारी है जिससे अधिकतर लोग ग्रस्त रहते हैं। पुरुषों के मुकाबले यह बीमारी औरतों में ज़्यादा देखी जाती है। थायराइड मानव शरीर में पाए जाने वाले एंडोक्राइन ग्लैंड में से एक है। थायराइड ग्रंथि गर्दन में श्वास नली के ऊपर होती है, जिसका आकार तितली जैसा होता है। यह ग्रंथि थायरॉक्सिन नामक हार्मोन बनाती है, जो शरीर की एनर्जी, प्रोटीन उत्पादन एवं अन्य हार्मोन्स के प्रति होने वाले संवेदनशीलता को कंट्रोल में रखता है। थायराइड होने पर शरीर की प्रतिरोधक क्षमता कम होती है, जिससे शरीर में कई तरह की प्रॉब्लम्स नज़र आने लगती हैं। अधिकतर मामलों में थायराइड के शुरुआती लक्षण का पता आसानी से नहीं चल पाता है, क्योंकि गर्दन में आने वाली छोटी सी गांठ को तो अक्सर सामान्य समस्या समझ लिया जाता है, लेकिन इसके अलावा और भी कई लक्षण शरीर में दिखने लगते हैं, जिनको लेकर के हम लोग अक्सर लापरवाही बरत देते हैं, जो बाद में गंभीर समस्या बन जाती है। आज हम आपको महिलाओं में होने वाले थायराइड के कुछ लक्षणों के बारे में बताने जा रहे हैं, जिन्हें अनदेखा करना मतलब गंभीर समस्या को बुलावा देना होगा। आप इन लक्षणों के पहचान जान करके सही समय पर थायराइड का इलाज करवा सकते हैं, जिससे कि आपको आसानी से सुरक्षित महसूस होने लगेगा। आइए जानते हैं थायराइड होने के दस लक्षणों के बारे में। तेज़ी से बढ़ता हुआ वजन। जी हाँ, वैसे तो बढ़ता हुआ वजन, मोटापा आज हर किसी के लिए समस्या बन चुका है, लेकिन अगर आपका वजन तेज़ी से बढ़ रहा है तो इसे नज़रअंदाज करने की गलती न करें, क्योंकि थायराइड के कारण मेटाबॉलिज्म भी प्रभावित होता है। हम जो भी खाते हैं वो पूरी तरह से एनर्जी में नहीं बदल पाता है और वसा के रूप में शरीर पर जमा होने लगता है। थकावट रहना। जी हाँ, अगर बिना कोई काम किए शरीर थकावट या कमजोरी महसूस करने लगे तो तुरंत डॉक्टर की सलाह लें, क्योंकि मेटाबॉलिज्म पर थायरॉक्सिन के प्रभाव से खाया गया खाना एनर्जी में नहीं बदल पाता है तो शरीर थकावट और कमजोरी महसूस करने लगता है। इसके अलावा थकान का कारण एनीमिया भी हो सकता है। अनियमित पीरियड्स, जी हाँ, वैसे तो बदलते लाइफस्टाइल में अनियमित पीरियड्स की समस्या बहुत सी महिलाओं में देखने को मिलती है। पीरियड्स में होने वाली गड़बड़ी को कभी भी अनदेखा ना करें, क्योंकि थायराइड की समस्या होने पर पीरियड्स का इंटरवल बढ़ जाता है और 28 दिन की बजाय पीरियड्स ज़्यादा बढ़ जाते हैं। डिप्रेशन में रहना, अगर थायराइड ग्रंथि कम मात्रा में थायरॉक्सिन उत्पन्न करती है तो इससे डिप्रेशन वाले हार्मोन एक्टिव हो जाते हैं। डिप्रेशन से रात अनिद्रा की प्रॉब्लम होती है। अगर आपको भी डिप्रेशन रहता है तो तुरंत किसी डॉक्टर से जांच करवाएं। सीने में दर्द होना, अगर आपको थायराइड है तो इससे दिल की धड़कन भी प्रभावित हो सकती है। दिल की धड़कन में होने वाली इसी अनियमितता के कारण सीने में तेज दर्द हो सकता है। खाने का मन न होना, थायराइड होने पर भूख तेज लगने के बाद भी खाना नहीं खाया जाता है। वहीं कई बार ज़रूरत से ज़्यादा खाने पर वजन तेज़ी से कम होने लगता है। सर्दी या गर्मी बर्दाश्त न होना, थायराइड होने पर मौसम का प्रभाव हमारे शरीर पर अधिक दिखाई देने लगता है। हाइपोथायराइडिज्म होने पर शरीर को न तो ज़्यादा ठंड बर्दाश्त होती है और न ही ज़्यादा गर्मी का मौसम। अगर आपके साथ भी ऐसा होता है तो तुरंत आपको जांच करवानी चाहिए। यादाश्त कम होना, थायराइड के कारण स्मरण शक्ति और सोचने समझने की क्षमता भी प्रभावित होती है। यादाश्त कमज़ोर हो सकती है और व्यक्ति का स्वभाव भी चिड़चिड़ा हो सकता है। पेट में गड़बड़ी, थायराइड होने पर कब्ज की समस्या शुरू हो जाती है, जिस वजह से खाना पचाने में दिक्कत होती है। साथ ही खाना आसानी से गले से नीचे नहीं उतर पाता है। मांसपेशियों और जोड़ों में दर्द, मांसपेशियों और जोड़ों में होने वाले दर्द को भी कोई आम समस्या न समझें और तुरंत डॉक्टरी जांच करवाएं, क्योंकि यह थायराइड की समस्या भी हो सकती है। थायराइड से छुटकारा पाने का अब आइए जान लेते हैं दो सबसे आसान और घरेलू उपाय। देशी गाय का मूत्र, जी हाँ, सबसे पहले देशी गाय का मूत्र लेकर के सुबह खाली पेट चार चम्मच सेवन करने से थायराइड पंद्रह दिन में लगभग खत्म सा हो जाता है। इसके साथ ही मुंह के स्वाद को बदलने के लिए संतरे का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। यदि यह उपचार नियमित रूप से करेंगे तो आप थायराइड जैसी समस्या से छुटकारा पा लेंगे। धनिया, बहुत यानी कि साबुत धनिया को बारीक पीसना है, बहुत बारीक पीस करके इसका पाउडर बना लेना है। एक चम्मच ग्लास यानी कि एक गिलास पानी में डाल करके अच्छी तरह से मिला करके इसे खूब उबालना है। फिर थोड़ा ठंडा करके इसे एक ड्रिंक की तरह पीना है। इससे आप किसी भी प्रकार का थायराइड ठीक कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो ये वो जानकारी थी जिसके सहारे आप सबसे पहले तो थायराइड के लक्षणों के द्वारा थायराइड है आपको ये पहचान सकते हैं। इसके बाद सबसे महत्वपूर्ण होता है इसका इलाज बेहद ज़रूरी होता है, वो कर सकते हैं आप, जिससे कि आपको फ़ायदा होगा। तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के।
तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।